Johar Hazaribagh, मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं joharhazaribagh। अभी मेरे साथ hazaribagh की श्रीमती सेन जी हैं, जो बहुत पुराने टाइम से hazaribagh से जुड़े हुए हैं। अभी सिंगापुर में ACS इंटरनेशनल स्कूल में फैकल्टी हैं, ज्योग्राफी पढ़ाती हैं। उन्होंने सेंट ज़ेवियर स्कूल hazaribagh में भी टीचिंग किया है। उसके बाद धीरूभाई अंबानी स्कूल में लगभग 16-17 साल पढ़ाया है बॉम्बे में, और अभी सिंगापुर में रहती हैं। वापस आए हुए थी 3 दिन के लिए, तो हम लोग बात करते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है इनके पास, और एक ऐसा स्टोरी है कि इनके फादर ग्रैंडफादर जो रशियन की टीम एक बार, रशिया की टीम एक बार hazaribagh आई थी, उनका भी फोटोग्राफ इनके घर में है। तो कैसे हुआ आपका जर्नी, कैसे शुरू हुआ hazaribagh से और फिर सिंगापुर तक का जर्नी क्या रहा?
hazaribagh में तो मेरी जन्म है, फिर मैं इधर ही स्कूल पढ़ी कार्मेल में।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मैं दार्जिलिंग में गई, लोरेटो में पढ़ी।
हम्म।
उसके बाद मैं वापस आई सेंट ज़ेवियर्स में, मैंने नौकरी किया टीच, टीचिंग का।
हम्म।
उसके बाद शादी हुई तो फिर मैं कलकत्ता गई, फिर मैं बीएड की उधर। उसके बाद से मैं टीचिंग लाइन में हूँ, टीचिंग मेरी पैशन है बहुत।
हम्म।
फिर मैं अब कलकत्ता से हम लोग बॉम्बे में गए रहे, बैंगलोर में रहे, फिर वापस बॉम्बे आए 1996। तब से अब हम लोग का घर बॉम्बे में ही है।
अच्छा।
और कुछ अचानक ऐसे लगा कि पढ़ाते पढ़ाते कि चलो कुछ एडवेंचर में चले जाए विदेश, तो मैंने अप्लाई किया सिंगापुर में, मुझे नौकरी मिली, तो फिर हम लोग चले गए सिंगापुर।
हम्म। हम्म। हम्म।
और 2018 जुलाई से हम लोग सिंगापुर में ही रहते हैं।
तो लॉकडाउन में भी वहीं थे आप?
लॉकडाउन में वही थी उस टाइम।
हाँ।
वैसे साल में दो बार हम इंडिया आते हैं, hazaribagh भी आते हैं, पर वो लॉकडाउन का दो साल बिल्कुल नहीं आ सके थे।
हम्म। हम्म।
मेरी एक लड़की है, वो भी सिंगापुर में ही काम करती है।
अच्छा।
तो
तो पूरा फैमिली वही सेटल हो गया।
हाँ, सेटल तो नहीं, हम लोग बॉम्बे वापस आएँगे, मेरा खुद का घर बॉम्बे है।
अच्छा।
पर
तो यहाँ का लाइफ कैसा था hazaribagh का उस टाइम का, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस्ड हो गया है और पढ़ाने का जो टेक्निक है वो भी चेंज हो गया है।
एडवांस हो गई।
अब जब आप लोगों ने पढ़ाई किया, फिर आपने ज़ेवियर में पढ़ाया, उस टाइम क्या था यहाँ पे environment?
उस टाइम hazaribagh में टेक्नोलॉजी कम था और इतना डेवलप्ड भी नहीं था, पर उस टाइम hazaribagh का कुछ अलग ही चार्म था।
हम्म।
आज मैं वही मेरी हस्बैंड से बात कर रही थी कि वो hazaribagh एक अलग hazaribagh थी, छोटी शहर, सबको ही सबको जानते थे, एक अपनापन था।
हम्म।
अभी बहुत कुछ हो गया है पर वो चीज़ कहीं खो गया है।
अच्छा। तो, अ, आपका यहाँ जैसे ज़ेवियर में जो पढ़ाया आपने, वो एक्सपीरियंस क्या था, और धीरू भाई अंबानी स्कूल में जो पढ़ाया वो एक्सपीरियंस क्या था?
ज़ेवियर का जो एक्सपीरियंस था उस टाइम तो फादर लोग कुछ अलग तरह के ही होते थे। वो मेरी पहली जॉब थी, तो वो एक्सपीरियंस कुछ डिफरेंट ही था। और उस जॉब में मैंने पहला जॉब था और मैं जस्ट ग्रेजुएट होके आई थी और मैं क्लास नाइन टेन को पढ़ाती थी, तो उस उसके बच्चे ऑलमोस्ट मेरे बराबर के ही थे वैसे।
अच्छा।
पर वो इंटरेस्टिंग था, वो उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा because first job था। उसके बाद में मैंने कैलकाटा में भी पढ़ाई। तो हर जगह जैसे मैं पढ़ाने लगी, कैलकाटा से मैं बॉम्बे आई, बॉम्बे से दिल्ली में पढ़ाया, बैंगलोर में, फिर वापस बॉम्बे।
हम्म।
तो हर जैसे जैसे ईयर्स बढ़ते गए, टीचिंग में इम्प्रूवमेंट आती गई काफ़ी।
हम्म।
पहले जैसे बुक से पढ़ाना, नोट्स देना, और अभी का जो टीचिंग है वो मतलब टीचर जो है एक्चुअली एक फैसिलिटेटर का काम करता है और बच्चे लोग जो है उनको हेल्प करता है सीखने के लिए।
बिल्कुल।
तो पहले टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी कि बच्चों को पढ़ना है, अब बच्चों ने रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है और टीचर एज अ गाइड वहाँ रहता है।
हम्म।
तो टीचिंग में काफ़ी चेंजेस, काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ गई है।
बिल्कुल। तो जो सफ़र आपका रहा सिंगापुर, हज़ारीबाग से सिंगापुर, कैसे मतलब वो देखती है कि एक अकेले इंडिपेंडेंट गर्ल टाइप का, क्योंकि आजकल वो environment बहुत कम था, मतलब हम लोग टाइम में तो बहुत कम था कि लड़कियाँ अकेले जाके काम कर रही हैं और फिर दूसरे कंट्री जाके काम करना।
um, कभी सोचने से मुझे भी अजीब लगता है, पर लगता है कि मेरा पहला एक एक्सपीरियंस मैं बताती हूँ। हम लोग घूमने गए थे यूएस, तो यहाँ जो शंतु बाबू लॉयर थे, जिन अभी बापी जिनका डेथ हुआ उनका लड़का, तो उनका छोटा लड़का, हम लोग भी यूएस घूमने गए थे और उनका छोटा लड़का भी उधर घूमने आया था।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो हम लोग एक जगह मिले, तो फिर हम दोनों बोले कि कैसा अजीब चीज़ है कि हज़ारीबाग से हम दोनों यूएस एक ही टाइम घूमने आए।
हम्म। बिल्कुल।
तो उस टाइम से मतलब कुछ अजीब लगता है, पर यह भी लगता है कि सबको कुछ एक हाई एम्बिशन होना चाहिए, कुछ ऊंचा सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए और अपने आप में कुछ करने का एक ये रखना चाहिए कि चलो कुछ करेंगे, कुछ बनेंगे।
और जो आपके टाइम में टीचर्स रहे हैं या फिर जो स्टूडेंट्स रहे कार्मल में और जेवियर में जो पढ़ाया टीचर्स रहे, वो लोग से कनेक्ट कैसे रहते हैं, रहते हैं या नहीं रहते हैं?
हाँ, वो रहते हैं। Actually thanks to social media काफ़ी कोई से कनेक्शन हुई है, स्टूडेंट, हम लोग का क्लासमेट्स कार्मल का, तो अभी काफ़ी कनेक्शन हुई है, but thanks to social media, क्योंकि बीच में कनेक्शंस नहीं था, पर अभी काफ़ी हम लोगों का ग्रुप है, कार्मेल का ही ग्रुप है हमारा फेसबुक में जो कनेक्टेड है सबके सब, ए, वही वही ये ये सोशल मीडिया की इम्पोर्टेंस है, इनका एक अच्छाई है जो लोगों को कनेक्ट करती है।
हम्म, हम्म। जो कनेक्टेड है, मतलब सोशल मीडिया ने सबको कनेक्ट करके रखा है। तो और जैसे वे ऑफ लाइफ कैसा रहा, जैसे हज़ारीबाग आप आई तो क्या यहाँ आने के बाद कुछ अजीब लगता है, क्योंकि सिंगापुर जैसे शहर में और उसके बाद फिर आप बड़े-बड़े शहरों में रही हैं और हज़ारीबाग छोटा शहर, तो क्या बदलाव मतलब लगता है और क्या लगता है कि आगे दस साल में भी वैसे ही रहेगा ऐसा कुछ?
नहीं, hazaribagh में जो मुझे बदलाव दिखती है वो है यहाँ का ट्रैफिक।
हम्म। हम्म।
और जब मैं छोटी थी, जब मैं यहाँ रहती थी, तो ये जो पगमल रोड है इसमें तो कोई दुकान नहीं था, सिर्फ बड़े बड़े बंगलोज जैसा थे, तो एकदम सुनसान रहता था।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
रा मतलब ये विंटर में पाँच बजे के बाद अंधेरा पूरा, चुपचाप, कोई इधर आता नहीं था, सियार का आवाज सुनाई देता था हम लोगों को।
हम्म। कोई इधर नहीं आता होगा। हाँ। हाँ। अच्छा।
पर अभी जो है ना, मुझे भीड़ बहुत ज़्यादा लगती है। अब शायद दस साल बाद और भी बढ़ जाए, तो ये मुझे थोड़ा अजीब लगती है कि इतना क्राउड हो गया है।
हम्म। बिल्कुल। ये हाँ ये तो ओवर क्राउडेड हो गया है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ अगर आप बोले कि डेवलपमेंट अगर देखें तो बाकी शहरों से यहाँ पे क्या चेंजेस है?
हाँ।
जैसे इंटरनेशनल आप रह रही हैं कंट्री में, सिंगापुर में, और यहाँ पे अगर देखेंगे स्कूल में ही अगर कुछ बदलाव देखेंगे यहाँ के स्कूल में, तो वो क्या फ़र्क रहता है?
हाँ।
एक चीज़ जो होता है डिफ्रेंशिएट करता है।
एक तो मैं बोलना चाहूँगी ये कि एक यहाँ का अच्छा है जो मैं बोल रही हूँ कि अभी हम लोग बॉम्बे से आ रहे हैं, यहाँ का जो शहर के अंदर जो रास्ता है ना वो फर्स्ट क्लास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इवन बॉम्बे का रास्ता इतना अच्छा नहीं है, इतना खड्डा वहाँ भरा हुआ है।
हम्म।
ये रोड यहाँ बहुत अच्छा हो गया है।
हम्म।
पर ये क्या है ना, बड़े बड़े शहर में जैसे शहर के अंदर बसेस होते हैं, ट्रेन्स होते हैं, ये अपना कम्यूट करने के लिए, वो जो यहाँ ये जो इतना टोटो ऑटो बढ़ गया है,
हम्म। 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 हम्म।
हाँ इसमें लोगों को आने जाने में ज़रूर सुविधा हुई है, पर ये मुझे बहुत अजीब, क्योंकि ऐसा बड़े बड़े शहर में नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
और ये टोटो ऑटो जो है ना बहुत मतलब।
आप बता रहे थे कि आपके जो दादा।